जी अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel cooking with Afshan and vlogs. जैसा कि आप देख रहे हैं इधर हो रहा है सुबह सुबह नाश्ता। मैं और मेरी बेटी जो है वो नाश्ता कर रहे हैं और हमने अपने लिए अंडा और तोश बनाया और चाय साथ ली है। सुबह सुबह का टाइम है, सुबह बहुत ही काम होते हैं। और जो अम्मी अब्बू हैं वो बिल्कुल नहीं ब्रेड और खाते, वो देसी लोग हैं हम भी, लेकिन अब्बू तो अम्मी जो हैं वो सुबह के टाइम दही दूध और चाय के साथ पराठा वगैरह लेते हैं और रात का सालन। अच्छा जी, इधर मैंने आप सबसे एक बात करनी है। कुछ दिनों से मैं वीडियो नहीं बना रही, बहुत ही दुख के साथ मेरे मामू की डेथ हो गई थी, बहुत दिन हो गए कोई वीडियो नहीं बना सकी। आप सबसे रिक्वेस्ट है कि उनके लिए दुआए मगफ़रत की दुआ कीजिए। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए, आमीन। और इनके घर वालों को सब्र अता फ़रमाए, आमीन। अच्छा जी, इधर सुबह सुबह आ गया था दराज डॉट से एक मैंने पार्सल आर्डर किया हुआ था। ये बहुत ही ज़बरदस्त है, मुझे बहुत पसंद आया। और आर्डर तो मैंने ऐसे ही दराज डॉट से देख के तो आर्डर कर दिया था, लेकिन ये जब घर आया तो मैंने देखा ये कि काफ़ी जो है ना फ़ायदेमंद है। ये आप जब कोई चीज़ बनाते हैं या सर्विंग करते हैं तो आप उसके लिए ऊपर से अलग से प्लेटें वगैरह आपको ना ढकने के लिए रखनी पड़ती हैं या पॉलीथीन रैप लगाना पड़ता है, और पॉलीथीन रैप लगाने के बाद आप उसको जो है वेस्ट में डाल देते हैं। ये कवर लिए हैं, है थोड़ा सा छोटा साइज़ लेकिन बहुत ही फ़ायदेमंद है, बहुत ही ज़बरदस्त। और ये आप बाउल के ऊपर लगाएं, किसी ग्लास के ऊपर लगाएं। मेरा तो अक्सर मैं हंडिया भूनते हुए वक्त आयल ज़्यादा डाल लेती हूँ और जब भून लेती हूँ तो ऑयल अलग से कप में निकाल के रख लेती हूँ। तो काफ़ी दफ़ा ये होता है कि फ्रिज में रखें या शल्फ वगैरह पे रखें, तो ऐसी जो चीज़ ना भी गिरने वाली हो ना, वो ज़रूरी है कि वो गिरती है। तो ये एयर टाइट जो है ढक्कन है, बहुत ही ज़बरदस्त है। अभी आ, मैंने ग्लास के ऊपर ला के लगा के दिखाया आपको। और इधर मैं एक बाउल ले रही हूँ, बाउल में भी मैंने अभी तक तो कोई चीज़ नहीं डाली, लेकिन मैं बाउल के ऊपर भी लगाऊंगी। बहुत ही ज़बरदस्त है और इससे चीज़ वगैरह भी नहीं गिरती। फ्रिज में भी आप इसे इस तरह एयर टाइट जो है ये ढक्कन है लगा के रख सकते हैं। एक दूध में अक्सर कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, दूध में वो बड़ी जल्दी जो है ना खुशबू ऑब्जर्व कर लेता है चीज़ों की, तो ये उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद और ज़बरदस्त है। इधर मैं लेके आई हूँ ग्लास, जैसे कि आप देख सकते हैं पानी का भरा हुआ है। अब मैं इसके ऊपर ये सिलिकॉन के बने हुए हैं, बहुत ही ज़बरदस्त हैं। इसके ऊपर मैं ढक्कन लगा रही हूँ और इसको आड़ा टेढ़ा तिरछा ग्लास को मैं टर्न कर रही हूँ। देख सकते हैं आप माशाल्लाह के पानी नहीं गिर रहा। आप इसको बेड पे रखें, टाइट ढक्कन लगा के साइड टेबल पे रखें, फ्रिज में रखें या शेल्फ पे, तो बड़ी आसानी रहेगी आपको। तो इस तरह ये गिरेगा भी नहीं और आपको बहुत ज़्यादा जो आपके बर्तन जो यूज़ होते हैं वो भी नहीं होंगे। बहुत ही ज़बरदस्त है।
अच्छा जी, इधर आ जाते हैं chicken की तरफ और कुकिंग कर लेते हैं। chicken मैंने लिया है एक किलो। chicken को मैंने धो के तो छलनी में रख दिया था, इसका पानी निकल गया। हाफ़ टी स्पून मैं इसके अंदर नमक की शामिल करूँगी, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च की। अगर बताने में आगे पीछे हो जाए तो टेंशन नहीं लेना, हम भी यूट्यूबर हैं लेकिन एक इंसान भी हैं और इंसानों से गलतियाँ होती हैं और फरिश्ते नहीं हैं हम। इधर मैं ले रही हूँ दो मैंने लीमू लिए हैं और उनका मैंने रस निकाल लिया। थ्री से फोर टेबल स्पून मैंने आयल लिया है। आयल को और नमक, काली मिर्च और लीमू को अच्छे से मिक्स करेंगे और आठ से दस मिनट इसको मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। इधर आ जाते हैं, मैंने लिया है धनिया एक गट्ठी और उसको अच्छे से साफ़ करके धो के रख लिया। प्याज मैंने लिए हैं मीडियम साइज़ के और चीज़ों को सबको मैंने ग्रीन चीज़ें अलग से रखी हैं और जो वाइट वाली हैं वो अलग से कि मिक्स ना हो जाए, आपको अच्छे से नज़र आए। लहसुन लिया मैंने एक गट्ठी, उसको भी मैंने छील के रख लिया। आठ से दस मैंने सब्ज़ मिर्च ली हैं और इन्हें भी रफली चॉप कर लिया है। अदरक के मैंने टुकड़े लिए हैं, ये भी मैंने तीन से दो इंच के टुकड़े हैं जो मैंने आड़े तेरे तिरछे काट लिए हैं। और कसूरी मेथी जो ज़बरदस्त इसमें बड़ा अच्छा टेस्ट देती है, कसूरी मेथी लिए। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। आप इसको दोरी डंडे में भी दोरी में भी कूट सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और 10 से 15 मिनट फिर हम इसे मैरिनेट होने देंगे। chicken को जितना ज़्यादा हम मैरिनेट करेंगे उतना ज़्यादा हमारा afghani chicken तैयार होगा। इधर मैंने फोर टेबल स्पून दही लिया है। दही जो है हमारा होम मेड है, आप बाज़ार से भी ले सकते हैं। और तकरीबन 100 ग्राम दही बनता है और 100 ग्राम ही मैंने ऑलपर्स की क्रीम ली है और 200 का टेट्रा पैक होता है, उसमें से मैंने हाफ़ डाली है और हाफ़ रख ली है। ज़्यादा इसमें क्रीम नहीं यूज़ करनी। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और मैरिनेट 10 से 15 मिनट, तकरीबन हमने 10-10 मिनट का स्टेप देते हुए हमने आधा घंटा इसको मैरिनेट किया है, क्योंकि हमने इसको तवे पे जो है वो शैलो फ्राई करना है और उसके लिए हमने इसको ज़्यादा मैरिनेट करना है। इधर मैंने ली है पैन। अच्छा जी, इसमें डाल लिया है टू टेबल स्पून ऑयल और फ्लेम जो है वो मैंने मीडियम से लो फ्लेम रखी है। और जो ग्रेवी हमारी थी वो हम अलग ही रखेंगे। chicken को पहले हम इधर अच्छे से शैलो फ्राई करेंगे, डीप फ्राई नहीं करना, तवे के ऊपर करें या किसी पैन में करें, शैलो फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा इसको नहीं करना, डार्क कलर नहीं देना। देखें जी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त लुक आई है। अब हम मैं इसकी साइडें चेंज करूँगी। जैसे कि आप देख सकते हैं लाइट सा येलो फ्राई कलर जो है वो आ चुका है, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है।
आप भी इसे घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट्स बॉक्स करके अपना फीडबैक हमें ज़रूर दीजिए कि जैसे कि आप देख सकते हैं chicken जो है हमारा अच्छे से फ्राई हो गया और ये जो नीचे तवे के ऊपर थोड़ा सा लगा हुआ है जला हुआ पार्ट, ये हम बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऊपर से हम chicken उठा लेंगे और तवे को धो के तो वो सारा ज़ाया कर देंगे और दूसरा chicken जो अभी रहता था वो वाला भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे। इधर मैंने एक कढ़ाई ली है और ऑयल ऑलरेडी हमने पहले भी यूज़ किया हुआ था, फिर हमने फ्राई में भी किया। अभी मैं थ्री टेबल स्पून ऑयल शामिल कर रही हूँ और इसके अंदर सारी ग्रेवी जो है मैं शामिल कर दूँगी और मीडियम से लो फ्लेम पे अच्छे से इसको पका लेंगे। chicken हमारा ऑलरेडी अच्छे से पका हुआ है और मैरिनेट chicken को इतना पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इधर मैंने देख लें chicken को बस ऊपर ऊपर से उतारा है, वो नीचे जो था काला वाला हिस्सा वो बिल्कुल नहीं डाला मैंने। अच्छे से इसको मिक्स करेंगे और चार से पाँच मिनट इसे मीडियम से लो फ्लेम पे पकाएंगे और इसका जो दही का और क्रीम जो है वो अच्छे से खुश्क हो जाएगी जब ऑयल आ जाएगा ऊपर। अच्छा जी, ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त लुक आई है, बहुत ही यम्मी और बहुत ही मज़े का बना था। इधर मैंने लिया है चारकोल या कोयला कह सकते हैं, इसको मैंने अलग चूल्हे पे रख के तो अच्छे से उसको प्री हीट कर लिया था। और इधर मैंने लिया है एक ब्रेड का टुकड़ा और ब्रेड ऊपर रख के तो ऑयल काफ़ी ज़्यादा आप देख सकते हैं कि ऑयल साइडों पे आया हुआ है। मैं डायरेक्ट ऊपर ऑयल नहीं डालूंगी, यही ऑयल इसके ऊपर डालेंगे और इसको ढक के तो दम लगा के रख देंगे। ये देखें मैं चम्मच ले आई हूँ और चम्मच के साथ काफ़ी ऑयल है, यही ऊपर इसके डालेंगे और ढक्कन के साथ इसको ढक के तो अच्छे से जो है कोयले की स्टीम दे देंगे। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त हमारा chicken afghani chicken तैयार हो गया। साथ मैंने इसके रोटी के साथ खाएं या नान के साथ, साथ इसके मैंने शामी कबाब बनाए थे, साथ मैंने मैकरोनी का जो है एक बाउल वो भी तैयार किया था और इसके साथ मैंने कुछ गेस्ट आ रहे थे, इसके साथ मैंने जो है वो लज़ीज़ा खीर तैयार की है। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगती है, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर अपना फीडबैक दीजिए। आपका फीडबैक हमारी हौसला अफजाई होती है। मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको अपने अपने घरों में हिफ्ज़ मान में रखे। अल्लाह हाफिज़।